नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और आप सभी का स्वागत है SSC Yaan पे। आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कैलेंडर। बहुत लोग आप लोग डिमांड कर रहे थे, भारी डिमांड पे कैलेंडर। देखो भाई, मैं आपको सिखाऊंगा, पढ़ाऊंगा नहीं, कॉन्सेप्ट के साथ ट्रिक। देखो, कॉन्सेप्ट इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, अगर कॉन्सेप्ट ही नहीं पता हमें तो समझ लो कुछ नहीं पता। और आज मैं आपको ऐसी कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि आपको कोई भी कोड, जो कोड नहीं याद कराते कि जनवरी का ये याद कर लो, फरवरी का ये याद कर तो फलाना धमाका दुनिया भर का, कुछ भी मत याद करो भाई, क्योंकि मुझे ना याद करना पसंद है, नहीं तो याद कराना, रटना यार मजा नहीं रटने में, है कि नहीं। तो आज मैं आपको रटना नहीं, इतिहास रचना कैसे है ये बताता हूं। पहले देखो, सबसे पहले आपको डेमो एक दिखाता हूं। जैसे ये सवाल है आपके सामने कि 1 जनवरी 1 को कौन सा दिन था, आप कितनी देर में इसको कर सकते हो। अगर मैं बोलूं मात्र आधा सेकंड में, आधा सेकंड का मतलब क्या होता है, कुछ नहीं, और मार दिया मंडे। अब आपके मन में आएगा कि मैंने ये तो पहले से पता रहा होगा मुझे। नहीं भाई, यही तो खेल है इसमें, मुझे पहले से नहीं पता था, मैंने ट्रिक के द्वारा आपको बताया। अच्छा, ट्रिक क्या है? ट्रिक भैया ऑड डे का सारा खेल यहां पे होता है कैलेंडर में। अगर आपको ऑड डे पूरा पसंद पता है अच्छे से तो आप सारा खेल तुरंत चुटकियों में खेल जाओगे। अच्छा, आपके मन में एक सवाल आएगा कि ऑड डे क्या होता है। ऑड डे एक हफ्ते में 7 दिन होता है। कितने दिन? 7 दिन। अब 7 दिन के अलावा अगर कोई एक दिन है उसको बोलते हैं ऑड डे। अगर एक दिन है तो एक ऑड डे, दो है तो दो ऑड डे, तीन है तो तीन ऑड डे। 7 के अलावा 7 से डिवाइड किया जाता है, हफ्ते में 7 दिन होता है इस वजह से। अच्छा, शुरू करूं अगर तो 1 जनवरी एक, भाई आज अगर 2023 है तो कभी एक भी तो रहा होगा, 1 2 3 4 100 200 500 रहा होगा कि नहीं रहा होगा? कह दो हाँ। इस दिन कौन सा दिन था? तो यहां से कैलेंडर की शुरुआत होती है। तो इस दिन कौन सा था? मंडे था। याद रखना, आप लोग को पता होना चाहिए बात। इस दिन क्या था? मंडे था, मतलब सोमवार था, 1 जनवरी 1 को, मतलब दिन की शुरुआत हमारी जो होती है वो सोमवार से होती है, ये नोट कर लेना। अच्छा, अब इसको हटाओ, अब आते हैं ऑड डे के बारे में समझते हैं। जैसे एक साल में, एक ईयर में कितना ऑड डे होता है? 365 दिन होता है। थोड़ा समझा दो 2 मिनट, क्योंकि जो कमजोर हैं, जिनको नहीं पता ये भी, उनको परेशानी होगी, और जिनको पता है आगे बढ़ाते रहो फिर, है ना। 365 दिन में कितने ऑड डे? 7 से कर दो डिवाइड, जितना शेषफल बचता है वही उसी को कहते हैं ऑड डे। अच्छा, 7 पचे 35, बचेगा 1, 5, 7 दूना 14, बचेगा नीचे 1, बस खत्म। तो जो नीचे बचता है शेषफल उसी को कहते हैं ऑड डे। और हम अब क्या करेंगे, यहां पे लिख देंगे 1, मतलब कि एक साल में एक ऑड डे। अच्छा, एक लीप ईयर में पूछे तो लीप ईयर में फरवरी का महीना उनतीस का होता है, बाकी नॉर्मल ईयर में फरवरी का महीना अट्ठाईस का होता है। लीप ईयर हर चार साल बाद आता है और जो भी साल चार से कट जाता है उसको कहते हैं लीप ईयर। ये सब बातें नोट कर लेना। तो लीप ईयर में एक दिन ज्यादा छाछठ होता है, इस वजह से यहां पे दो बचेगा, मतलब यहां पे दो ऑड डे होगा। एक तो हमको पता चल गया एक साल में एक ऑड डे, एक लीप ईयर में दो ऑड डे, तो सौ साल में कितने ऑड डे? तो सौ साल में हम पहले ढूंढेंगे कितने लीप ईयर होते हैं। ये कैसे पता चलेगा? चार से डिवाइड करेंगे तो पच्चीस चौका सौ, तो क्या पच्चीस लीप ईयर होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि ये जो सौवां साल होता है ना दोस्तों, ये चार से तो डिवाइड हो जाता है, लेकिन याद रखना जैसे लीप ईयर होते हैं ना वैसे लीप सेंचुरी भी होता है। मतलब कि जो सेंचुरी जैसे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ आता है, जो सेंचुरी चार से डिविजिबल हो, मतलब सेंचुरी का मतलब एक चार से कटेगा नहीं, सौ तो कट जाएगा, लेकिन एक से मतलब हमको दो सौ दो से मतलब है, तीन सौ तीन से मतलब है, चार सौ चार से मतलब है, चार लीप ईयर होगा, बिल्कुल होगा। तो चार सौ जो होगा वो लीप सेंचुरी होगा, लेकिन सौ लीप सेंचुरी नहीं होता, इसलिए सौवां साल लीप सेंचुरी नहीं होता, इस वजह से उसमें सिर्फ चौबीस लीप ईयर ही होते हैं। चौबीस लीप ईयर होंगे तो चौबीस दूना अड़तालीस ऑड डे उसमें हो जाएगा। एक लीप ईयर में दो ऑड डे होता है, मैंने आपको बता दिया। नॉर्मल ईयर सेवेंटी सिक्स होते हैं इसमें, इस वजह से सेवेंटी सिक्स हर नॉर्मल ईयर में एक ही ऑड डे होता है, तो जोड़ोगे आठ छह चौदह, सात चार ग्यारह एक बारह, एक सौ चौबीस। एक सौ चौबीस में सात से डिवाइड करोगे दोस्तों तो कितना आएगा? सात एक कम सात, पांच बारह। अब, अब सात सत्ता उनचास बचेगा नीचे पांच, सिर्फ पांच ऑड डे होता है सौ सालों में। तो हमको अब याद हो गया, अब हमको निकालने की जरूरत नहीं है, हमको पता चल गया कि सौ साल में पांच ऑड डे होता है, तो दो सौ में दस होगा, लेकिन दस को हम दस ना लिख के सात से भाग दे दिया। जब सात से अधिक हो, ऑड डे हमेशा याद रखना सात से कम ही होना चाहिए, अगर सात से ज्यादा तुरंत सात से डिवाइड कर दो, शेषफल जो बचे तो तीन शेषफल बचेगा ना, तीन लिख दो यहाँ पे, पांच तीन पंद्रह, सौ साल में पांच ऑड डे, तीन सौ में पंद्रह ऑड डे, तो पंद्रह को सात से डिवाइड कर दो, एक ऑड डे बस। अब आ गया चार सौवां साल, तो पांच चौके बीस, बीस होगा नहीं, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया सौवां साल लीप ईयर नहीं होता, दो सौवां साल भी लीप ईयर नहीं होता, तीन सौवां साल नहीं होता, लेकिन चार सौवां साल एक लीप सेंचुरी है, क्योंकि चार सौ से जो कट जाए वो लीप सेंचुरी होता है। जैसे मैंने कहा चार से जो कट जाए वो लीप ईयर होता है, वैसे चार सौ से जो कट जाए वो लीप सेंचुरी होता है। तो ये लीप सेंचुरी भी होगा, इसलिए इसमें एक और डे, एक मतलब एक्स्ट्रा डे बढ़ जाएगा ना लीप, तो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस सात से कट जाता है तो इसमें जीरो ऑड डे हो जाएगा।
जो सात से कट जाए मतलब zero odd day. Zero odd day का मतलब संडे होता है, याद रखना, अभी बताता हूं। आठ सौ, अब चार सौ के बाद आठ सौ आएगा, ये भी जीरो। चार सौ के बाद आठ सौ क्या है, लीप सेंचुरी। जितनी भी लीप सेंचुरी हुई सब में समझ लेना जीरो ऑड डे, मतलब यहां से अब नया दिन शुरू हो जाता है। यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, चौबीस सौ आएगा तो भी जीरो। ठीक है भाई, अब इतना तो आपने समझ लिया। अब देखो सवालों को कैसे सॉल्व करते हैं ये समझो। अब मैंने इसको कैसे जल्दी से बता दिया, आपने सोचा होगा कि मैंने पता था, नहीं। देखो मैंने कैसे बता दिया कि ये एक जनवरी दो हज़ार एक को पूछ रहा है, इसको तोड़ो पहले दो हज़ार, लीप सेंचुरी सबसे करीब जो हो ना वहां से तोड़ा जाता है। जैसे दो हज़ार लीप सेंचुरी थी कि नहीं, लीप सेंचुरी का मतलब होता है सौ, जो डबल जीरो उसको छोड़ दो, जो बचेगा ये चार से कट रहा है कि नहीं कट रहा है ये देखना चाहिए हमको। जैसे सोलह सौ, सोलह तो चार से कट रहा है ना, इसको इसको छोड़ दिया करो ये, हाँ ये भी लीप सेंचुरी होगा, मतलब दो हज़ार सालों में जीरो ऑड डे हो जाएगा। अब सिर्फ दो हज़ार एक, एक जनवरी को पूछ रहा है बस, और मैंने जीरो ऑड डे का मतलब बताया संडे, संडे मतलब इकतीस जनवरी दो हज़ार को, इकतीस जनवरी बोल रहा हूं मैं, इकतीस दिसंबर दो हज़ार को संडे था, तो एक जनवरी को क्या होगा, फिर अगले साल एक जनवरी को मंडे हो जाएगा, इसलिए मैंने क्या कर दिया मंडे, मतलब एक जनवरी दो हज़ार एक को मंडे होगा। ठीक है भाई, अब अगला सवाल देखते हैं। देखो अभी समझो ध्यान से, कुछ है नहीं इसमें। देखो सोलह तीन दो हज़ार सात को कौन सा दिन था, तो सोलह मार्च बोल रहा है दो हज़ार सात। देखो दो हज़ार सात जो है ना, सबसे पहले ये लिख दो, फिर सोलह मार्च कह रहा है, ठीक है चलो अभी समझते हैं। दो हज़ार सात को तोड़ो, पहले लीप सेंचुरी निकाल लो इसमें से, दो हज़ार लिख दो, दो हज़ार प्लस सात साल, सातवें साल में पूछ रहा है तो उस साल को छोड़ दिया करो, छह लिखा करो बस, छह साल, ये ईयर है देखो वाई वाई प्लस, अब दो हज़ार सातवां जो साल होगा उसमें मार्च में पूछ रहा है। अच्छा जनवरी में इकतीस का महीना होता है, कह दो हाँ, इकतीस को तुरंत सात से डिवाइड कर देना। मैंने क्या बताया, ऑड डे जो होता है, नहीं तो लिख दो अभी इकतीस मन करे तो यहाँ पे इकतीस जनवरी फरवरी। अब ये देखो कि दो हज़ार सात लीप ईयर तो नहीं है, नहीं है, तो दो अट्ठाईस का महीना होता है जन फरवरी प्लस सोलह, सोलह मार्च को पूछ रहा है। अब देखो ऑड डे निकाल लो, दो हज़ार में कितने ऑड डे, जीरो, छह में तो छह ही ऑड डे होंगे, लेकिन नहीं ये छह जो छह ईयर है इसमें ये देखो कि छह सालों में कोई लीप ईयर तो नहीं आ रहा है बीच में। अच्छा दो हज़ार के बाद दो हज़ार छह के बीच दो हज़ार चार भी तो आता है, हाँ तो दो हज़ार चार लीप ईयर है, तो एक लीप ईयर मिल रहा है तो दो लिख दो, एक लीप पर एक लीप ईयर के जगह पे प्लस पांच, नॉर्मल ईयर पांच है तो पांच ऑड डे, क्योंकि एक नॉर्मल ईयर में एक ऑड डे होता है। अब इकतीस को सात से डिवाइड कर दो, सात चौके अट्ठाईस बचेगा तीन, शेषफल से मतलब बस सात चौके अट्ठाईस कट जाएगा ये जीरो, सात दूना चौदह बचेगा दो। अब देखते चलो, पांच दो सात, सात तीन दस दो बारह, कुल आ गया बारह ऑड डे। बारह को सात से डिवाइड करो, सात पांच बारह, पांच बचेगा। पांच का मतलब क्या होता है? पहला दिन सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पति, शुक्रवार, मतलब इस दिन शुक्रवार होगा। आपका उत्तर हो गया। पांच जब आए तो पहला दिन सोमवार, पांचवा दिन शुक्रवार। अच्छा, अब आपको लग रहा होगा बड़ा टाइम लग रहा है इसमें, कुछ भी टाइम नहीं लग रहा भाई, आपको लग रहा है मैं सिखा रहा हूं ना इसलिए लग रहा है। अब देखो उनतीस मार्च दो हज़ार बीस को, अब देखो दो हज़ार बीस को तोड़ो, पहले दो हज़ार लिखोगे आप क्योंकि ये लीप सेंचुरी है, प्लस दो हज़ार बीस को पूछ रहा है तो उसको मत लिखना, उन्नीस लिखना, प्लस उनतीस मार्च पूछ रहा है तो जनवरी इकतीस का प्लस फरवरी। अच्छा दो हज़ार बीस लीप ईयर है, बिल्कुल है, और इसमें जो फरवरी होगा वो उनतीस का होगा, लिख दो उनतीस। ये बात ध्यान भूलना नहीं आपको, यही तो खेल है इसमें। और मार्च भी उनतीस लिखा है यहाँ पे। अच्छा, इसमें कितने लीप ऑड डे होंगे? जीरो। अब उन्नीस सालों में सबसे पहले ये देखा जाता है दोस्तों कि कितने लीप ईयर आते हैं। तो आप चार चौके सोलह, चार लीप ईयर होंगे, खुद ही भाग चार से डिवाइड कर दिया करो, जितने जितना भाग फल जाए वही लीप ईयर है। चार चौके सोलह, चार लीप ईयर, तो चार लीप ईयर को आठ लिख दिया करो फटाक से। जो लीप ईयर होता है ना उसमें डबल ऑड डे होता है, तो बचा चार घटा पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह में एक एक दिन होता है। अच्छा पंद्रह को आप चाहो तो पंद्रह ना लिखो, क्यों? आपके मन आएगा क्यों? पंद्रह को आप सात से डिवाइड करोगे, सात दूना चौदह, नीचे क्या बचेगा एक, तो पंद्रह को हमेशा एक लिखा करो। देखो यहाँ पे लिख दिया एक हमने। अब देखो जल्दी कैसे करते हैं। अच्छा आठ के जगह पे भी हम एक लिख सकते हैं क्योंकि सात से डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पे एक, क्योंकि हमको सिर्फ ऑड डे से मतलब है। देखते चलो, इकतीस में सात चौके अट्ठाईस, तीन बचेगा, शेषफल खत्म। उनतीस में एक बचेगा, उनतीस में एक बचेगा। अब देखो एक एक दो, तीन दो पांच, छह एक सात, कुल सात ऑड डे आया। सात ऑड डे का मतलब जीरो, सात से डिवाइड करो जीरो बचेगा, जीरो का मतलब संडे, तुरंत मारो संडे पे और आगे बढ़ो फटाक से। बोलो अब इसको देखो भाई, उनतीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस सौ पचास को कौन सा दिन था? इसको कैसे करोगे? इसको करोगे सोलह सौ, देखो दो हजार तो इसमें बनेगा नहीं, कह दो हाँ सोलह सौ लिख दो, सोलह सौ प्लस अब तीन सौ, सोलह तीन उन्नीस सौ, तीन सौ प्लस पचासवां साल का पूछ रहा है तो उनचासी लिखना, पूछो क्यों, क्योंकि पचासवें साल का पूछ ही रहा है तो उनतीस जनवरी को, प्लस उनतीस डे लिख देना यहाँ पे, क्योंकि ये डे की बात कर रहा है, जो डे हो उसको हम उनतीस लिख देते हैं ऐसे। अच्छा, इसमें जीरो और डे प्लस तीन सौ वर्षों में क्या, क्या मैंने बताया, पांच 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 पंद्रह, मतलब एक और डे बचेगा, एक लिख दो, प्लस उनचास में पहले ये देखो कि कितने लीप ईयर आते हैं, तो चार से तुरंत डिवाइड कर दिया करो, बारह चौके अड़तालीस, बारह लीप ईयर बनेंगे, तो बारह दूना चौबीस। अच्छा चौबीस मत लिखना, चौबीस को आप सात से कर दो डिवाइड, सात तीन इक्कीस, बचेगा तीन, यहां पे लिख दो सिर्फ तीन, ठीक है, प्लस ये तीन है, प्लस अब अगर बारह लीप ईयर हो गए तो कितने बचे नॉर्मल ईयर, आप कहोगे थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन में अगर हम सात से सात बचे पैंतीस, दो सैंतीस, दो बचेगा, दो लिख दो, प्लस ये खत्म यहां तक। उनतीस दिन, क्योंकि जनवरी उनतीस दिन, उनतीस जनवरी को पूछ ही रहा है, तो उनतीस में सात से भाग दोगे तो शेषफल एक बचेगा, लिख दो एक, बस दो एक तीन, तीन तीन छह एक सात बराबर सात, सात का मतलब होता है जीरो, जीरो का मतलब होता है संडे। बात खत्म। अब देखो आगे बढ़ते हैं, 6 जनवरी 2010 को कौन सा दिन था ये पूछ रहा है। अच्छा 6 जनवरी, अब देखो सबसे पहले लिखोगे आप 2000 प्लस 9, 9 क्योंकि 10 लिख दोगे तो काम खत्म हो जाएगा, प्लस 6 दिन, ये डी लिख देना क्योंकि ये ईयर है ये दिन है, इसमें 0 प्लस 9 वर्षों में कितने लीप ईयर होंगे, 2 होंगे, 4 दूना 8, 2 का 4 लिख दो, प्लस जब 2 लीप ईयर हो गए तो 7 नॉर्मल, 7 का 7 लिखो या तो 0 लिख दो, 7 का 7 लिखो या तो 0 लिखो, कोई एक ही बात हुई। 6 का 6 लिख दो, 6 4 10, 10 का मतलब 7 से भाग दोगे तो शेषफल बचेगा 3, 3 का मतलब होता है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वेडनेसडे आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, ये देखो अब इस तरह के प्रश्न भी आपके परीक्षा में आएंगे। यदि 100 वर्षों की अवधि में पी सामान्य वर्ष है तो पी का मान क्या हो सकता है, मतलब कितने सामान्य ईयर होते हैं 100 वर्षों। अभी मैंने इसलिए आपको बता दिया कि लोग क्या करते हैं, अगर ना बताया होता तो 4 से भाग देते तो 25 आता, 25 चौका 100, तो 25 कहते लीप ईयर, 75 नॉर्मल ईयर। लेकिन मैंने क्या बताया, लीप ईयर की संख्या 24 ही होती है, क्योंकि 100वां साल लीप ईयर होता ही नहीं है, मतलब 76 नॉर्मल ईयर होते हैं, तो आप उत्तर करोगे 76 पे। ऐसे सवाल बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं।
वर्ष 1800 से 2000 के बीच दोनों वर्षों को शामिल करते हुए, ध्यान रखना, अधिवर्षों की संख्या की गणना करें। अधिवर्ष मतलब जो लीप ईयर होता है उसको कहते हैं अधिवर्ष। देखो अभी मैंने आपको समझाया 1800 से लेकर 2000 के बीच पूछ रहा है, दोनों को गणना भी करना है। अच्छा इसके बीच में इसको छोड़ दो, इसमें 200 जोड़ोगे तो 2000 हो जाए, कह दो हाँ बात तो सही है। अच्छा 200 वर्षों में नॉर्मली ये मैंने आपको समझाया कि ऐसे मत कर देना कि 4 से भाग दोगे तो 25 आएगा 100 में, तो 100 में 25 अभी मैंने समझाया, लेकिन होता है 24 ही, तो 24 दूना 48 तो होगा ही, कह दो हाँ बात तो सही है, 48 तो होगा होगा। लेकिन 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 दोस्तों ये जो 2000 है ये लीप सेंचुरी है। लीप सेंचुरी से पहचानने का तरीका मैंने क्या बताया, दो जीरो को इधर किनारे करो, इसको देखो 4 से कट रहा है कि नहीं कट रहा है, कट रहा है भाई। तो एक तो ये हो जाएगा उनचास, अठारह सौ, दो जीरो इधर करो क्या अठारह कटेगा 4 से, नहीं कटेगा, मतलब कि उनचास हमारा आंसर हो जाएगा, है ना। इसी तरह से एक सवाल और है, कुछ इंपॉर्टेंट सवाल बता दे रहा हूं आपको जो बार बार पूछे जाते हैं परीक्षाओं में, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओ आप लोग। इन वर्षों में से कौन सा एक अधिवर्ष नहीं है? अधिवर्ष मतलब लीप ईयर कौन सा नहीं है? तो 2004 तो लीप ईयर होता है, सब जानते हो। 1200 ऐसे करके चेक किया करो, 12 कट रहा है 4 से, हाँ कट तो रहा है भाई। 1600, 16 कट रहा है, हाँ कट रहा है भाई। 21 कट रहा है, नहीं कट रहा है। यही आपको उत्तर हो जाएगा। ये सब आपके अधिवर्ष होंगे, लेकिन 2100 आपका लीप ईयर नहीं होगा। अब उम्मीद है कि आप अच्छे से ये सब चीजें समझ चुके हो। जो मैं बता रहा हूं भाई ये अलग चीज है, ये बात माइंड में रखे रहना बस। इसी बात पे सब लोग लाइक करते रहना, ये पता चला लाइक he ना किए, ऐसे काम मत करना एकदम, समझ रहे हो ना। ज्यादा लाइक होनी चाहिए, क्योंकि जो चीज बता रहा हूं अगर आपको समझ में आए तो। लीप वर्ष में कितने विषम दिन होते हैं अब बोलो। अभी मैंने शुरू शुरू में ही तैयार कराया आपका। और ये दो, अच्छा ये सवाल जो है ना, ये मैं उठाया हूं कि जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। एक समान वर्ष में कितने विषम दिन होते हैं बताओ। एक समान वर्ष में एक विषम दिन होते हैं, है ना। अच्छा इसमें क्या पूछा था, विषम दिन ही पूछा था, ठीक है भाई, ये सब समझ गए आप। अब ये आ गया आज का आखिरी प्रश्न है, बस इतने करूंगा मैं आज। ये चीज मैं, मैं सोचा था कि ये चीज आपको जरूर करवा दूं, एक कॉन्सेप्ट तो आपका क्लियर रहना चाहिए। बाकी की चीजें अगर आपको जैसे बहुत सी चीजें आती हैं, दे देंगे कि, आ, 5 अप्रैल को 2000 को अगर संडे था तो 6 मई को ऐसा ऐसा कौन सा दिन होगा, ऐसा पूछता है ना सवाल। क्या ये सब आपको आता है कि एक अलग सी क्लास लानी पड़ेगी फिर मुझे भाई पूरी, ये सब भी उसमें शामिल कर दूंगा, वो भी शामिल कर दूंगा। अब ये पढ़े रहोगे तभी तो करोगे, प्रैक्टिस करा दूंगा पूरा, है ना? जब ये पढ़े रहोगे तभी तो कर पाओगे कि नहीं। तो ये आपको होमवर्क लिए मैं देता हूं।
कमेंट्स में बताना इसका आंसर क्या होगा। और लाइक सब्सक्राइब शेयर जो चीज़ें हैं घंटी दबा के ऑल पे प्रेस कर देना ताकि सारी चीज़ें मिलती रहे। लाइक ज़्यादा करना, इतना समझ लेना, फिर से बता दे रहा हूँ मैं। इसका उत्तर भी जरूर देना, जैसे मैंने बताया वैसे अलग अलग करके, ठीक है भाई। तो बस इस क्लास में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले ऐसी किसी क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।